जय श्री राम। आज हम चर्चा करेंगे कर्मों की सज़ा पर। एक बार कर्म जो हो गया उसकी सज़ा तो भुगतनी ही पड़ती है। <clears throat> इसके पहले कि वो तथ्य हम जानें, आ, ये अच्छा रहेगा समझ लेना कि कर्म की परिभाषा में आता क्या क्या है। जितने लोग लॉ ऑफ टॉर्ट्स पढ़े होंगे, लॉ ऑफ क्राइम्स पढ़े होंगे, उनको पता है क्राइम दो तरीके से होता है, एक बाई एक्ट एंड एक बाई ओमिशन। कुछ ऐसे कार्य होते हैं जिनको हम क्राइम कहते हैं और कुछ ऐसे कार्य जो हमें करना चाहिए और हम नहीं कर पाते हैं वो भी क्राइम की श्रेणी में आ जाते हैं। अगर एक नर्स को ड्यूटी बनती है कि वो दवा दे और वो दवा देना चूक गई, एक माता की ड्यूटी बनती है कि वो समय से अपने बच्चों को फीडिंग करे, वो समय से फीडिंग करना चूक गई, ये पाप में आ गया, ये क्राइम में आ गया। तो किसी को छत पर से धक्का दे देना ही सिर्फ क्राइम नहीं है, वो तो एक्ट हो ही गया। किसी को छत पर बंद करके रख देना दो चार दिन पाँच दिन भूखे प्यासे, ये भी ओमिशन में आता है और ये भी क्राइम होता है। अब जब हम इंडियन पेनल कोड की बात कर ही रहे हैं तो चैप्टर फाइव में एक अबेटमेंट सेक्शन है, अबेटमेंट का एक चैप्टर है, उसमें 106 में 107 में मेंशन किया हुआ है <clears throat> abetment of an offence is also an offence. और अबेटमेंट कैसे कैसे होता है? कॉन्स्पिरेंसी से होता है, एडिंग से होता है, असिस्टिंग से होता है। किसी को हेल्प कर दीजिए कोई क्राइम करने में, या कोई कॉन्स्पिरेंसी कर लीजिए, या किसी न किसी तरीके से उसको फैसिलिटेट कर दीजिए, इंस्टिगेट कर दीजिए, उकसा दीजिए, आपका क्राइम हो गया। अब हम समझते हैं कर्मों की फल की सज़ा कैसे मिलती है। आ, इस कहानी में बकरा जो है वो हीरो है। तो भोज के लिए एक व्यक्ति ने एक बार एक बकरे को बलि चढ़ाने की तैयारी प्रारंभ की। आजकल भी बहुत से जगहों पे लोग बलि चढ़ाने के लिए बकरे को ढूंढ करके लेके आ जाते हैं। तो एक धनी अमीर व्यक्ति थे और उन्होंने भोज के लिए सोचा कि चलो बकरे की बलि दे देते हैं और उस बलि से जो खाद्य पदार्थ प्राप्त होगा उससे हम सबको भोज्य पदार्थ बना देंगे। उन्होंने अपने बच्चों को आदेश दिया कि बच्चे को नदी में स्नान करा करके लाओ और बलि के लिए तैयार कराओ। जब बकरा नदी में स्नान कर रहा था तो अचानक वो हंस पड़ा और हंसने के बाद से फिर से वो दुखी हो गया।
उस अमीर व्यक्ति के बच्चों ने पूछा, क्यों भाई, क्या बात है, मरने का नंबर लगा हुआ है, हंस रहे हो और फिर दुखी भी हो गए, क्या कारण है? बकरे ने कहा, ये बात मैं आपके पिताश्री के सामने ही कहूँगा, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वहाँ से लोग आते हैं, पिताश्री बैठते हैं, उनके सामने अगल बगल में जो भी उनके फॉलोअर्स होते हैं, जो भी उनके रिलेटिव्स होते हैं, सब साथ में बैठते हैं। उनके पिताश्री पूछते हैं, क्या बात है बकरा, क्यों हंस रहे थे? बकरे ने बताया, हे धनी व्यक्ति, 500 जन्म पहले मैं भी एक अमीर व्यक्ति हुआ करता था। एक दो जन्म पहले नहीं, 500 जन्म पहले मैं भी एक अमीर व्यक्ति हुआ करता था और मैंने एक बकरे की बलि दी थी और उसकी सज़ा अब तक भुगत रहा हूँ। मैंने एक बार एक बकरे की बलि दी थी और अब तक 499 बार मैं कटा जा चुका हूँ। ये मेरा 500वां बार है। इस बार मुझे मोक्ष मिलने वाला है। तो मुझे मोक्ष मिलने वाला है, इसलिए मैं प्रसन्न हो रहा हूँ, इसलिए मैं हंस रहा हूँ। और दुखी ये सोच करके हो रहा हूँ कि एक बार एक बकरे को मैंने काटा तो मेरी इतनी दुर्गति हुई। ये जो आप जो हर साल ये भोज के नाम पर के बकरे को काटते रहते हैं, आपको कितनी बार कटना पड़ेगा, ये सोच सोच करके मैं दुखी हो जाता हूँ। कर्मों का फल तो भोग कर ही जाना पड़ेगा। बकरे के बातों का उस अमीर व्यक्ति पर बहुत प्रभाव पड़ता है और सारे लोग उसको सलाह देते हैं कि बकरे की बलि ना दी जाए। उसके बाद से वो अमीर व्यक्ति वो अपने बच्चों से बोलते हैं, बकरों की बलि नहीं दी जाएगी, बकरे को सुरक्षित स्थान पे पहुंचा दिया जाए। फिर से बकरा हंसने लगा, बोला ऐसा हो ही नहीं सकता है, इस धराधाम पर बिना अपने कर्मों का फल भोगे हुए कोई जा ही नहीं सकता, निकल ही नहीं सकता, छूट ही नहीं सकता इस धराधाम से। और मुझे तो अपने कर्मों के लिए पा-, पाँच सौवीं बार गर्दन कटवाना ही पड़ेगा, चाहे इससे भी भयंकर तकलीफ में मुझे ये धराधाम छोड़ना पड़ेगा। होता यूँ है कि बच्चे उनके लेकर के जाते हैं कहीं सुरक्षित स्थान पर ले जाने के लिए। रास्ते में एक पेड़ मिलता है और उसके बड़े ही पुलकित पत्ते होते हैं और वो पत्तों को खाने के लिए बकरा जैसे ही गर्दन ऊपर करता है, वज्रपात होता है, बिजली गिरती है और बिजली गिरने से बगल के पहाड़ी पर पत्थर जो है वह टूटने लगते हैं और उसमें से पत्थर के कई टुकड़े इधर उधर गिरने लगते हैं। उसमें से एक बड़ा टुकड़ा टूट करके बकरे के सिर पे लग जाता है और बकरा तुरंत निष्प्राण हो जाता है।
बकरे को मोक्ष प्राप्त हो जाता है और हम सबको ये शिक्षा मिल जाती है कि कर्मों की सज़ा तो हमें भुगतनी ही पड़ेगी और पछताने से भी कुछ होता नहीं है। इसलिए हमें प्रयत्न ये करना चाहिए कि हमारे कर्म जो हैं सत्कर्म हो, दुष्कर्म ना हो। हत्या करना, हत्या करवाना, हमारे सुविधा के लिए हत्या होना और किसी हत्या में शामिल होना, ये बहुत फर्क नहीं है। ये शब्दों का हेर फेर है, ये सब एक ही है। इसलिए हमें प्रयत्न करना चाहिए कि सतक सत्कर्म करना चाहिए और सत्कर्म का सुख भोगने के लिए भगवान का हमें अभिवादन करना चाहिए। अपने कर्मों की सज़ा तो बकरा भुगत गया और बकरा पिछले जन्म में मनुष्य था, तो इसका मतलब ये हुआ कि जीव जंतु मनुष्य कोई भी अपने कर्मों की सज़ा से वंचित नहीं है। पर क्या भगवान, देवी देवता, क्या भगवान अपने कर्मों के फल की सज़ा भोगने से वंचित हैं? इसका उत्तर ढूंढते हैं हम अगले एपिसोड में। तब तक के लिए जय श्री राम।